कहीं एक ना एक Group फॉर्म कर ही लेते हैं। घर में अगर चार भाई बहन हैं तो दो दो लोगों का Group बन जाता है किसी न किसी पॉइंट पे, या फिर स्कूल में है, कॉलेज में है तो वहाँ पे भी दो तीन फ्रेंड का, चार फ्रेंड का Group बन जाता है, या फिर ऑर्गेनाइजेशन में है तो वहाँ पे भी आपका Group बन जाता है। तो Group क्या होता है? एक group can be defined as two or more interacting and interdependent individual who come together to achieve particular objective. यानी कि जब दो या दो से अधिक लोग एक दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं और एक दूसरे के ऊपर इंटरडिपेंडेंट भी होते हैं, यानी किसी न किसी काम के लिए एक दूसरे पर डिपेंडेंट भी होते हैं, तो वो जो वो चीज़ क्या कहलाती है, वो Group कहलाता है। ठीक है, किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए वो एक साथ आ जाते हैं। Each person influences and is influenced by each other, यानी कि जब Group में होते हैं ना कोई लोग, तो वहाँ पे हर पर्सन जो है एक दूसरे को इम्पैक्ट डालता है, एक दूसरे को इन्फ्लुएंस करता है, तभी वो Group कहलाएगा। जैसे कि फ्रेंड्स, पीयर्स, ये सब क्या है, Group हो जाते हैं। आप फ्रेंड्स के साथ जो है Group बना लेते हो, पीयर्स के साथ Group बना लेते हो, यानी जिनके साथ आप काम कर रहे हो उनमें भी आप जो है ग्रुपिंग कर लेते हो। आपके साथ काम करने वाले बहुत सारे होंगे, लेकिन आप चार पाँच ऐसे लोग होंगे जो खास Group बन जाता है और वो चार पाँच लोग हमेशा साथ में ही काम कर रहे होते हैं। ठीक है, तो ये जो Group है, जब ये Group मिलकर कोई काम शो करते हैं, कोई बिहेवियर शो करते हैं, तो उसी को हम कहते हैं Group behaviour. एक group behaviour can be stated as a course of action a group takes as a family. यानी कि Group में जितने भी लोग हैं सब मिलकर जब कोई काम करते हैं तो उसी के उसको हम क्या कहते हैं, Group behaviour कहते हैं। जब कोई Group अच्छा काम करता है तो हम कहते हैं वो बहुत अच्छा Group है। वहीं पे जब कोई Group बेकार काम करता है हम कहते हैं वो बेकार Group है। स्कूल में आप देख लीजिए तो वहाँ पे भी क्या होता है, ग्रुपिंग होती है, तो कहते हैं ना कि सर या मैम होते हैं तो ये वाला Group अच्छा है, ये अच्छे आपने होमवर्क सही टाइम पे कर लेता, अपने काम जो है कंप्लीट करता है। वो वाला Group बेकार है, वो काम सही टाइम पर नहीं करता है, बदमाशी करता है। तो ये Group behaviour शो कहलाता है। क्लियर, Individual Behaviour नहीं, Group behaviour कहता है। यानी कि जैसे कि बहुत सारे Group होते हैं कि कुछ आप Group देखेंगे वो स्ट्राइक करने चले गए या प्रोटेस्ट करने चले गए या फिर कोई मार्च करने चले गए। ठीक है, ये चीज़ क्या होती है, Group behaviour कहलाता है। ठीक, और ये Group behaviour से ही आप जो है आपका Group अच्छा कहलाएगा या फिर बुरा कहलाएगा। नेक्स्ट हम बात कर लें कि Group की कैरेक्टरिस्टिक्स या फीचर्स। तो Group की कैरेक्टरिस्टिक्स या फीचर्स में हम बात करेंगे तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ आपने Definition से देखी कि टू और मोर पर्सन होते हैं यहाँ पे, यानी कि Group साइज हो गया। Group साइज, कोई भी Group होगा तो उसकी ना कुछ ना कुछ साइज होगी, यानी कि वहाँ पे कुछ ना कुछ मेंबर्स होंगे, कम से कम दो तो होने ही चाहिए। और एक मैक्सिमम जो होता है वो कुछ भी हो सकता है, लेकिन जो एक इफेक्टिव Group तब कहलाएगा जब वहाँ पे पाँच से सात मेंबर हों। ये रिसर्चर्स ने, जो हमारे साइकोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने इस चीज़ को रिसर्च किया और इस पर फाइंड आउट किया कि जो इफेक्टिव Group होता है ना, पाँच से सात लोगों का Group है तो इफेक्टिव Group होगा। नेक्स्ट, कलेक्टिव आइडेंटिटी। यहाँ पे क्या होती है, Group की कुछ ना कुछ एक कॉमन आइडेंटिटी होगी जिससे वो पहचाना जाएगा, वो Group पहचाना जाएगा, चाहे वो उसका नाम हो सकता है, लोगो हो सकता है, या फिर कोई बिहेवियर हो सकता है, उस बिहेवियर के बेसिस पे हम उनको पहचानते हैं। इंटरेक्शन, यानी कि Group के मेंबर्स में ना इंटरेक्शन होता है। Group तभी कहलाएगा भाई, चार लोग हाथ में से आगे बातचीत करी नहीं हो तो वो Group नहीं होगा, वहाँ पे इंटरेक्शन होगा, बातचीत होगा, किसी न किसी पॉइंट पे लेके वहाँ पे बातचीत होती है। शेयर्ड गोल, यानी कि Group का कोई ना कोई गोल होगा, वो गोल, वो जो Group बना है ना, वो किसी न किसी ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए बनता है, तो कुछ ना कुछ कॉमन गोल वहाँ पे होगा, Group गोल कहते हैं जिसको। Group नॉर्म्स, उस Group का कुछ ना कुछ रूल होगा, कुछ ना कुछ रेगुलेशन होता है। जिस जो भी आप Group देखें, आपका फ्रेंड Group हो गया या फिर ऑफिस का कोई Group हो गया, तो वहाँ ना कुछ ना कुछ रूल होता है, कुछ ना कुछ रेगुलेशन होता है जिसको लोग फॉलो करते हैं कि हम ये खा सकते हैं, हम ये पी सकते हैं, हम इससे बात कर सकते हैं, हम ये बातें कर सकते हैं, हम ये बातें नहीं कर सकते हैं, तो कुछ ना कुछ वहाँ पे नॉर्म्स होते हैं, तो उसको हम Group नॉर्म्स कहते हैं। इसी तरीके से Group कॉम्पोजिशन, यानी कि ये जो Group है वो होमोजीनियस Group है या हेट्रोजीनियस Group है। होमोजीनियस Group का मतलब कि वहाँ पे कुछ ना कुछ सिमिलरिटीज होगी सभी के बीच में, और हेट्रोजीनियस यानी कि वहाँ पे सिमिलरिटीज नहीं है लेकिन फिर भी वो Group बना हुआ है। तो फॉर्मल और इनफॉर्मल के केस में ये चीज़ होती है। जैसे ऑर्गेनाइजेशन में फॉर्मल Group जब बनता है ना तो वहाँ पे हेट्रोजीनियस आ जाता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे दूसरा कोई कमांड होता है, वहाँ पे दूसरा कोई जो है मैनेजमेंट अपना ऑर्गेनाइजेशन की गोल को अचीव करने के लिए Group बना रहा है, तो यहाँ पे आपके बीच में सिमिलरिटी वो नहीं देखता है। नेक्स्ट है Group रोल्स, यानी कि Group के अंदर जो भी मेंबर्स होते हैं उन मेंबर्स में सभी के कुछ ना कुछ रोल्स होते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं जो उनको परफॉर्म करना होता है। तो ये करेक्ट ये कैरेक्टरिस्टिक्स हो गई Group की। अब बात कर लें type of ग्रुप्स के, तो Group को जो है स्ट्रक्चर के बेसिस पे, फॉर्मेशन के बेसिस पे, साइज के बेसिस पे जो है डिवाइड किया जा सकता है। तो कुछ इंपॉर्टेंट type of group को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आता है primary and secondary group. तो प्राइमरी और सेकेंडरी, देखिए प्राइमरी यानी जो आपसे ज़्यादा क्लोज है, सेकेंडरी जो आपसे कम क्लोज है, सिंपल सा डिफ्रेंसिएशन है। तो प्राइमरी Group क्या हो गया? प्राइमरी Group यानी intimate face to face association and cooperation होता है मेंबर्स के बीच में, यानी कि जो मेंबर्स होंगे उनके बीच में क्लोज, इंटीमेट का मतलब क्लोज रिलेशनशिप होगा, फेस टू फेस एसोसिएशन होगा, कॉपरेशन होगा। ये Group जो है स्मॉल होता है और बेस्ड ऑन इंटीमेट रिलेशनशिप यानी कि क्लोज रिलेशनशिप पे डिपेंड करता है। जैसे कि फैमिली, फ्रेंड, नेबरहुड, इन सब के बीच में क्या होता है, intimate face to face association होता है और एक दूसरे के बीच कॉपरेशन भी होता है। वहीं पे सेकेंडरी Group क्या हो जाता है, ये कुछ फॉर्मल होता है और जनरल एंड रिमोट होता है, यानी कि दूर वाला जो है Group होता है। ये कि आप Group में हो, आप बातचीत करोगे लेकिन दूर से रिलेशन होता है, face to face intimate relationship यहाँ पे नहीं होता है। कंटिन्यूअस इंटरेक्शन, इंटीमेसी और कॉपरेशन जो है यहाँ पे नहीं होता है सेकेंडरी Group में, याद रखिएगा। प्राइमरी Group में क्या होता है, कंटिन्यूअस इंटरेक्शन, इंटीमेसी और कॉपरेशन होता है, लेकिन सेकेंडरी Group में वो चीज़ नहीं मिलती है। क्यों? क्योंकि ये दूर का रिलेशनशिप होता है, दूर का Group फॉर्मेशन होता है यहाँ पे। जैसे कि वेंडर टू क्लाइंट रिलेशनशिप, ठीक है, या डॉक्टर और पेशेंट के बीच में रिलेशनशिप, मैकेनिक और कस्टमर के बीच में रिलेशनशिप, ये क्या है, ये सेकेंडरी Group होता है। यहाँ पे कोई इंटीमेटेड, इंटीमेट या फेस टू फेस एसोसिएशन या कॉपरेशन नहीं होता है। तो इस टाइप के Group को हम क्या कहते हैं, प्राइमरी या और सेकेंडरी Group कहते हैं। क्लियर। नेक्स्ट है that is membership and reference group. Membership and reference group नाम से क्लियर है, मेंबरशिप यानी कि जिस Group के आप मेंबर हो और रेफरेंस जिस Group के मेंबर आप बनना चाहते हो, आज उसको फॉलो करते हो, आप उसको उस Group का मेंबर बनना चाहते हो, यही डिफरेंस होता है। तो membership group individual is really belongs, यानी कि उस Group से आप बिलोंग करते हो, आप उसके मेंबर हो, ठीक है। वो कोई भी सोसाइटीज हो सकता है, क्लब का मेंबर हो सकता है, टीम के मेंबर हो सकते हो, क्लिक्स हो सकते हैं, फिर पॉलिटिकल पार्टीज के मेंबर आप हो सकते हैं। वहीं पर रेफरेंस Group क्या हो गया कि इंडिविजुअल आइडेंटिफाइज और want to be member of that group, यानी कि उसका उस Group का मेंबर नहीं है लेकिन वो उस Group का मेंबर बनना चाहता है, ठीक है, उसको आइडेंटिफाई करता है, उसको मेंबर बनना चाहता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, रेफरेंस Group कहते हैं। Clear. Next that is command and task group. तो कमांड एंड टास्क Group में क्या है कि कमांड मतलब कि यहाँ पे सुपीरियर और सबऑर्डिनेट वाला रिलेशनशिप होता है। कमांड यहाँ पे सुपीरियर और सबऑर्डिनेट का रिलेशनशिप होगा, ठीक है।
Who carry out order on the basis of their authority within the group. यहाँ पे सभी जो भी Group मेंबर्स होंगे उनके कुछ ना कुछ अथॉरिटीज होंगी, रिस्पॉन्सिबिलिटीज होंगी, उसके अकॉर्डिंग वो काम कर रहे होते हैं। और ये जो कमांड Group बनता है ये एक ऑर्गेनाइजेशन चार्ट द्वारा बनाया जाता है, ठीक है। जैसे कि प्रोडक्शन मैनेजर और उसके सबॉर्डिनेट्स, कॉलेज प्रिंसिपल और टीचर्स, तो ये क्या है, ये कमांड Group कहलाता है। कॉलेज प्रिंसिपल है वो कमांड करते हैं टीचर्स को, प्रोडक्शन मैनेजर है वो सबॉर्डिनेट को कमांड करता है, तो ये कमांड Group कहलाता है। वहीं पर टास्क Group क्या हो गया, टास्क Group वो Group हो गया जहाँ पे कोई अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी वाले चीज़ें नहीं, रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है लेकिन अथॉरिटी वाली चीज़ें नहीं होती है, बस वहाँ पे वो लोग कॉमन गोल को अचीव करने के लिए, किसी पर्टिकुलर टास्क को अचीव करने के लिए आपस में मिलकर काम करते हैं। तो group of individual who come together to accomplish a certain task और a job assign to them, यानी कि पांच लोगों को एक कॉमन टास्क दे दिया गया, पांचों लोग मिलकर एक साथ काम कर रहे हैं, तो उसको हम कहेंगे टास्क Group कहेंगे। क्लियर। नेक्स्ट जो है और इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ Group है that is formal and informal group in organisational point of view, यानी कि ऑर्गेनाइजेशन में जब हम ग्रुपिंग की बात करते हैं तो वहाँ पे दो टाइप के Group आपको देखने को मिलेंगे, एक formal Group और एक informal group देखने को मिलेगा। formal Group क्या है? formal Group जो है वो ऑर्गेनाइजेशन द्वारा बनाया जाता है, ठीक है, created and maintained by top management to achieve organisational objective. तो जो formal Group होता है वो अपने आप नहीं बनता है, वो Group जो बनाया जाता है वो ऑर्गेनाइजेशन या टॉप मैनेजमेंट द्वारा बनाया जाता है, जिससे कि ऑर्गेनाइजेशनल का जो ऑब्जेक्टिव है उसको अचीव किया जा सके। यहाँ पे अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी रिलेशनशिप होती है, यानी कि कुछ लोगों के पास अथॉरिटी ज़्यादा होगी, कुछ के पास अथॉरिटी कम होगी, रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा होगी, रिस्पॉन्सिबिलिटीज कम होंगी। Behaviour of member is control by organisation norm. तो यहाँ पे जो Group का नॉर्म्स हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे जो ऑर्गेनाइजेशन का नॉर्म होगा ना, जो ऑर्गेनाइजेशन नॉर्म्स नॉर्म्स सेटअप करेगा वही जो है Group behaviour को, Group behaviour formal group के बिहेवियर को रेगुलेट करेगा, रूल करेगा, ठीक है। तो जैसे कि formal Group में क्या हो गया, BOD, board of director, management committee हो गया, वर्क यूनिट्स हो गए, प्रोजेक्ट टीम हो गया, तो ये सब क्या है, ये formal Group है जो कि मैनेजमेंट, टॉप मैनेजमेंट बनाती है, जिससे कि ऑर्गेनाइजेशन के गोल को अचीव किया जा सके। वहीं पे दूसरा है informal group. Informal group क्या हो गया कि ये क्या है, ये इनफॉर्मली यानी कि आप ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हो या फिर आपके बगल वाला आपके साथ सेम टाइप का काम कर रहा है तो आप Group बना लेते हो, या फिर वो आप ही जहाँ से आप बिलोंग करते हो वहीं से वो भी बिलोंग करता है, आप Group बना लेते हो, या फिर आपकी उसने कोई मदद कर दी, उस, वो आपकी कोई मदद कर देता, आप उसकी कोई मदद कर देते हो तो आपने जो है Group बना लिया। तो इस टाइप के Group को हम क्या कहते हैं, informal Group कहते हैं। यहाँ पे आप अपनी कोई ना कोई सेटिस्फैक्शन के लिए जो है Group बनाते हो। formal Group में ऑर्गेनाइजेशन गोल को अचीव करने के लिए बनाते हो, informal Group में अपने सेटिस्फैक्शन के लिए आप जो है Group बनाते हो। तो natural grouping of people at work place. Membership in informal group is voluntary, यानी यहाँ पे कोई भी ऐसा रेस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप आ सकते हो आप नहीं आ सकते हो, ये इनफॉर्मल होता है और यहाँ पे जो है वॉलंटरी होता है, आप चाहो तो मेंबर बन सकते हो, चाहो तो नहीं बन सकते हो। और behaviour is control by group norms, यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन नॉर्म नहीं होता, यहाँ पे क्या होता है Group नॉर्म होता है, यानी कि जो Group बना हुआ है वो Group के कुछ अपने नॉर्म्स होते हैं, उसके हिसाब से जो है उसके बिहेवियर कंट्रोल किए जाते हैं। तो ये formal and informal group कहलाता है। Wish you all the best, keep watching.